सत्संग जी प्यार से बोलिए धन्यकार जी। सतगुरु आउंदे दुनिया उत्ते सारे ही संसार लई। सतगुरु का आविर्भाव ही होता है सारे संसार के कल्याण के लिए। Sant nirankari mission का शुभारंभ बाबा बूटा सिंह जी ने किया। बाबा बूटा सिंह जी का युग ज्ञान का युग था। उस युग में हर एक महापुरुषों को ज्ञान अर्थात अपने जीवन के रहस्य, जीवन के उद्देश्य और परमात्मा की उपलब्धि कैसे हो, इस बात पे बल दिया जाता था। समय बदलता गया, सहनशाह बाबा अवतार सिंह जी का युग आया। इस युग में भक्ति की सीख सहनशाह बाबा अवतार सिंह जी ने समस्त जनमानस को दिया और भक्ति करके भी दिखाया कि भक्ति कैसे होनी चाहिए। हर मानव मात्र को प्रेरणा देते रहे कि अपने सतगुरु पे अटूट विश्वास करते हुए भक्ति करनी चाहिए। युग आगे बढ़ता रहा। जीवन शिक्षक सतगुरु baba gurubachan singh ji का युग आया। यह मिशन का कहें तो सिद्धांतों का युग आ गया था, जहां ज्ञान प्राप्ति के बाद भक्ति की आवश्यकता होती है, वहीं भक्ति में सिद्धांतों का होना भी बहुत जरूरी होता है। इस युग में nirankari mission के सिद्धांत, nirankari mission के द्वारा संचालन की पद्धतियों को मजबूत किया गया। फिर समय गुरुदेव हरदेव का आया और जब ज्ञान जनमानस तक पहुंचने लगा, भक्ति की सीख सबको प्राप्त होने लगी, सिद्धांत भी सब तक पहुंचने लगे, तो अब आवश्यकता थी विस्तार की। गुरुदेव हरदेव ने मिशन को दुनिया के कोने कोने तक पहुंचाया, जिसका स्वरूप आज भी हम सभी देख रहे हैं।
आज baba gurubachan singh ji के जीवन दर्शन को हम सभी श्रद्धेय महात्मा JRD Satyarthi जी के द्वारा रचित जीवन शिक्षक पुस्तक के कुछ अंशों को दास आप महापुरुषों के चरणों में रखेगा। सतगुरु अनंत होता है और ये बात खुद JRD Satyarthi जी ने मानव एकता दिवस 2016 में कहा भी था कि सतगुरु के संपर्क में हम रहते तो हैं, लेकिन हम बूंद हैं, सतगुरु सागर होते हैं और ये अपने वचनों से ही दुनिया का कल्याण करते हैं। तो आइए हम सभी अब जीवन शिक्षक सतगुरु baba gurubachan singh ji के जीवन दर्शन को श्रवण करें। प्यार से बोलिए धन्यवाद जी। baba gurubachan singh ji महाराज की कहानी खुद उन्हीं के जुबानी दास को समय समय पर सुनने को मिलती रही। दास ने पूरे 15 वर्षों तक उनके चरण कमलों में व्यतीत किए और उनके अंतिम समय में कुछ दिन पहले उनसे वार्तालाप करके उनके संबंध में जानकारी प्राप्त की। इस प्रकार दास ने उनके जीवन की कहानी खुद उन्हीं की जुबानी सुनी थी और जानी थी। उनका संक्षिप्त जीवन वर्णन दास यहाँ करना चाह रहा है ताकि जीवन के थके हारे निराश लोगों को जीवन जीने की प्रेरणा मिल सके, जिससे वे अपने जीवन को सही दिशा देकर अपने मानव जीवन को सफल, सुखद और सार्थक बना सके। एक दिन दास जब baba gurubachan singh ji महाराज के चरणों में उनके जीवन के बारे में कुछ जानने के लिए उपस्थित हुआ तो उन्होंने फरमाया, शास्त्री जी, मैं एक ऐसे परिवार में पैदा हुआ हूं जो पूर्ण रूप से आध्यात्मिक रंगों में रंगा हुआ था। साथ ही साथ मुझे मेहनत करने की रुचि मेरे पिता अर्थात शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी से विरासत में प्राप्त हुई है। वह बेकरी की भट्टी पर काम करते थे और शुरू के जीवन में बोझ ढोने वाले कुली का भी काम किया था। उनके परिश्रमी जीवन का प्रभाव मेरे अंदर सहज ही आ गया था। मेरी माता बुधवंती जी, जो पूरी लगन और मेहनत के साथ काम करके अपने परिवार का पालन पोषण करती थी, मेरी माता जी जिन्हें प्यार से संगतें जगत माता जी के नाम से पुकारते थे, सचमुच भोलेपन, कोमलता, सादगी, सरलता, प्रेम और मिठास की सजीव मूर्ति थी। उन्होंने कभी भी हुजूर शहंशाह जी की सुपत्नी होने के कारण अपने आप को विशेष नहीं माना था। जहां पाकिस्तान में अपने गुरु बाबा बूटा सिंह जी को घर में ठहराकर उनकी और उनके परिवार और उनके साथ आए हुए संतों को दिन रात सेवा की, वहीं उन्होंने भारत में दिल्ली आकर भी हर संत, हर सेवादार की निष्काम सेवा की और सभी को ममता के आंचल से संभाला, संवारा और निखारा। यह सादगी, कोमलता, मेहनत, लगन और सेवा की भावना के संस्कार मुझे अपने माता पिता से ही प्राप्त हुए। शहंशाह जी का परोपकारी और कल्याणकारी जीवन तो किसी के लिए भी छुपा हुआ नहीं है। हुजूर शहंशाह जी बाबा बूटा सिंह जी महाराज से मिली तालीम अर्थात शिक्षा का परिणाम स्वरूप ही आज यह मानवता की सेवा का सौभाग्य मुझे मिल रहा है। इसका परिणाम यह निकला कि हम परिवार से के सब सदस्य इस निराकार प्रभु को अंग संग जानकर इस महा आनंद में डूबे रहते हैं। वहीं दूसरी तरफ हर कार्य में बड़े लगन और मेहनत से एक अजीब सी खुशी को अनुभव भी करते हैं, क्योंकि हमारे माता पिता ने अपना अधिकांश समय सेवा, सुमिरन और सत्संग में व्यतीत किए थे। अपने गुरु बाबा बूटा सिंह जी को तन मन धन से सेवा करने में कभी पीछे नहीं रहे थे। इसलिए इस वातावरण को हम भी समझ पाए थे और इसका गहरा असर हम पर भी हुआ था। मुझे आज भी याद है कि मैंने जहां बाबा बूटा सिंह जी की गोद में बैठकर अपना बचपन व्यतीत किया, वहीं स्कूल की पढ़ाई भी दिल लगाकर की। मुझे याद है मैं 8वीं और 10वीं कक्षा तक की पढ़ाई के साथ साथ मोटर पार्ट्स की जानकारी भी प्राप्त करने लग गया था। निसंकोच हमारे पास खाने पीने पहनने की कोई कमी नहीं थी, परंतु सेवा और सत्संग में जितनी सामर्थ्य की आवश्यकता थी वह प्राप्त नहीं थी। मुझे यह तो स्पष्ट हो गया था कि परलोक तो बाबा बूटा सिंह जी की कृपा से सफल हो चुका है, परंतु सेवा में मुझे जितना योगदान देने का चाव था वह दौड़ में मैं बहुत पीछे था। मेरा विश्वास था कि भक्त का लोक भी हर पहलू सुखी होना चाहिए और परलोक भी इसका एकमात्र साधन है सेवा। खैर, समय गुजरता गया। धीरे धीरे आर्थिक क्षेत्र में शहंशाह जी के हाथ बटाने के ध्यान से मैं बाबू महादेव सिंह जी के पास स्पेयर पार्ट्स वाली दुकान रावलपिंडी पर जाने लगा। 22 अप्रैल 1947 को दातार की कृपा से मेरा विवाह बहुत सुघड़, सयानी और गुरमत के रंग में रंगी हुई तुम्हारी माताजी कुलवंत कौर जी के साथ हो गया। कुलवंत जी ने जीवन में हर कदम पर जिस तरह से मेरा साथ दिया वह अब किसी से छिपा हुआ नहीं है। उन्होंने मुझे कभी भी किसी परेशानी में नहीं पड़ने दिया, बल्कि घर के बाकी सदस्यों के साथ सदा गुरमत का भरा व्यवहार रखा। शहंशाह जी मेरे पिता एवं गुरु की उन्होंने सदा गुरु रूप में ही पूजा की। इतना कहकर हुजूर खामोश हो गए। दास को एकदम ध्यान आया कि भारत के विभाजन के समय तो बाबा जी शादी के कुछ ही महीने बीते होंगे। इस विभाजन का आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा, यह भी जानना चाहिए। दास ने खामोशी तोड़ते हुए पूछा, बाबा जी, देश के विभाजन के समय तो आपको भी बहुत कुछ सहना पड़ा होगा, आपने उस समय कैसा महसूस किया? दास की उत्सुकता देखते हुए बाबा जी ने फरमाया, मुझे तो ऐसा लगता है जैसे यह सारा खेल कुछ मजहबी जुनूनियों और स्वार्थी लोगों का ही था। उन्हीं के कारण ही एक परिवार की तरह रहने वाला हिंदू, सिख व मुसलमान एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए। मेरा आज भी यह मानना है कि जिन मुसलमानों या हिंदू सिखों ने एक दूसरे पर वार किया, मासूम बच्चों व कमजोर औरतों को मौत के घाट उतार दिया, वे बुनियादी तौर पर इस फितरत वाले नहीं थे। मगर जुनून कैसा भी हो, आदमी की तरह दिखने वाले इंसान की समझ पे पर्दा डाल ही देता है और आदमी को आदमी का दुश्मन बना देता है। शैतानियत के इस रूप को देखकर उस समय मेरे अंदर से एक आवाज निकली थी, मैं जान की बाजी लगाकर भी मानव समाज में फिरका परस्ती, तंग नजरी, जुनूनियत को खत्म करने का जी तोड़ यत्न करूंगा, क्योंकि शहंशाह जी की शिक्षा व आशीर्वाद से मेरे जीवन का उद्देश्य मिल चुका था। देखते ही देखते हमें भी उस मजहबी जुनून का शिकार होना पड़ा। मजबूरन सरकार ने हम जैसे रिफ्यूजियों के लिए रावलपिंडी का एक कैंप बनाया, जिसका नाम वाह कैंप रखा गया। हमारा परिवार भी दूसरों की तरह उस कैंप में समय व्यतीत करने के लिए मजबूर था, परंतु मुझे अपने माता-पिता और बाबा बूटा सिंह जी से प्राप्त हुए संस्कार मजबूर कर रहे थे और बेकार बैठकर सरकारी खाना खाऊं, इसलिए मैं दिल ही दिल सोचने लगा कि यहाँ रहने वाला हर आदमी मेरा अपना ही अंग है। मुझे उस दिन बाबा बूटा सिंह जी की आवाज़ कानों में सुनाई पड़ रही थी कि हम सब एक ही पिता के संतान हैं। मुझे ऐसा लगा जैसे वह पुकार पुकार कर कह रहे हों कि यह सभी तुम्हारे भाई बहन हैं, उठकर खड़ा हो जा और इनकी सेवा में लग जा। मैं और मेरे जीजा गोविंद सिंह जी बाहर से लकड़ियां काट कर लाते, जिससे ईंट के चूल्हों पर खाना पकता, जिसे कैंप के शरणार्थियों जो भी इच्छुक होते हमारे साथ मिल बैठकर खाना खाते और इस प्रकार साझेपन और प्रीत प्यार का उदाहरण पेश करते। हमारे अपने पास बांटने का तो कुछ नहीं था, मगर सरकार से आया हुआ सामान मैं बांटने में लगा रहता। मेरे बारे में आपको कई लोगों ने सुनाया होगा कि मैं अपने परिवार वालों की परवाह किए बिना दूसरों की बढ़ चढ़कर सेवा करता था, मगर यह बात शायद ठीक नहीं है। मेरे मन में तो कोई भी अपना या पराया नहीं था। मैं हर जरूरतमंद की जरूरतों को पूरा करने की कोशिश करता रहा, चाहे वह जरूरतमंद मेरे परिवार का कोई सदस्य था या कहने मात्र के लिए किसी दूसरे परिवार का। मैं आज बाबा बूटा सिंह जी और बाबा अवतार सिंह जी के एहसानमंद हूँ, जिन्होंने मुझे रूहानियत का पाठ पढ़ाया, जिससे मेरे मन में यह भाव पैदा हो गया कि मैं हर घट में अपने सतगुरु के दर्शन कर सकूं। हर एक की सेवा करके मैं ऐसा अनुभव करने लगा जैसे कि मैं अपने माता पिता या गुरु की ही सेवा कर रहा हूं। मैं भी आम बच्चों की तरह ही बच्चा था। आम बच्चों की तरह ही मेरा भी जन्म हुआ था। मैं एक साधारण परिवार में जन्म लिया। मेहनत करके मेरे पिता, माँ ने मेरा पालन पोषण भी वैसे ही किया जैसे बाकी बच्चों का पालन पोषण उनके माता पिता मेहनत करके करते हैं। मेरी पढ़ाई भी बाकी बच्चों की तरह ही हुई। मुझे यह कहने में कोई संकोच नहीं कि मैं कोई चमत्कारी व्यक्तित्व लेकर पैदा नहीं हुआ। मैंने जो कुछ भी प्राप्त किया है वह केवल और केवल सतगुरु की रहमत और अपने माता पिता के आशीर्वाद और परिवार के सहयोग से ही प्राप्त किया है। वैसे एक इंसान को जो मेहनत करनी चाहिए वह मैंने की। माता पिता गुरु का जो सहयोग प्राप्त होना चाहिए था वह सब मुझे मिला। मैं साफ शब्दों में कहना चाहता हूँ कि मैंने आम आदमी की तरह जीवन जिया और आज भी आम आदमी की तरह ही जी रहा हूँ। आम आदमी को जिस तरह मेहनत मशक्कत करनी, सोच समझ के काम लेना और बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लेना और अपनी पत्नी, बच्चों व रिश्तेदारों के साथ लेकर चलना, ऐसा करने में मैं हमेशा से ही प्रयत्नशील रहा हूँ। उसका फल भी सफलता के रूप में मुझे प्राप्त हुआ। मैंने अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए सोने, जागने, खाने पीने में भी कोई लापरवाही नहीं की। और मन के बारे में तो मैं पहले से ही कह चुका हूं कि मैं अपने माता पिता और सतगुरु की कृपा से मन में सहज विशाल अवस्था को प्राप्त कर चुका था और धन कमाने के लिए मेहनत, मशक्कत, ईमानदारी, नेक नियति आदि जिन गुणों की आवश्यकता होती है वह मुझे अपने माता पिता व सतगुरु से विरासत में ही प्राप्त हो चुके थे। बाबा जी के यह वचन सुनकर दास अपने मन की तरंग को वश में न रख सका। इसलिए जैसे ही सतगुरु बाबा जी ने अपने शब्दों को विराम दिया, दास ने एकदम कहा, बाबा जी, दास ने तो पहले ही सुना हुआ है कि आप बचपन से ही एक विलक्षण व्यक्तित्व के मालिक रहे हैं। आप जी के वचन सुनकर इस विचार की पुष्टि हो रही है। दास की बात सुनकर बाबा जी कहने लगे, नहीं शास्त्री साहब, ऐसा कोई बात नहीं है। मैं तो कहना चाहता हूं हर आदमी आगे बढ़ सकता है। इस मालिक ने हर एक को काम करने और काम में सफलता प्राप्त करने की पूरी बख्शिश दे रखी है। अब हर कोई चाहे तो इस बख्शिश का लाभ उठा सकता है, ना चाहे तो उसकी अपनी मर्जी। यदि माता पिता अपने बच्चों को आगे बढ़ता देखता हुआ देखना चाहते हैं तो अपने बच्चों को उनके जीवन में के द्वारा मिसाल अर्थात शिक्षा देनी चाहिए कि यह स्वस्थ और अनुकूल माहौल देना चाहिए ताकि बच्चे किसी चमत्कार या किस्मत के तरफ ना झांकते रहे, बल्कि कुदरत के कानून के मुताबिक हर समय अपने काम को पूरा करने और मेहनत पे ध्यान दें। ईमानदारी व नेक नियति का दामन कभी न छोड़े। मैं मानता हूं कि पिछले जन्मों के संस्कार मनुष्य के लिए मददगार भी होते हैं और उनके रास्ते में रुकावट भी बन जाते हैं, पर आदमी इन संस्कारों को अपने वर्तमान के कर्मों के द्वारा नई दिशा दे सकता है, नया जीवन जीकर दुनिया में नई मिसाल कायम कर सकता है। मेरा पक्का यकीन है कि आदमी अपनी तकदीर को अपनी तदबीर, गुरु की कृपा और संत महापुरुषों के आशीर्वाद के द्वारा बदल सकता है। हो सकता है उसे ऐसा करने में अनेकों रुकावटों का भी सामना करना पड़े। कहते कहते बाबा जी खामोश हो गए। थोड़ी देर खामोश रहने के बाद हुजूर फिर फरमाने लगे, वाह। थोड़ी देर बाद खामोश रहते हुए हुजूर ने फरमाया, हम वाह कैंप रावलपिंडी से हिंदुस्तान पहुंचे। कुछ लोग पहले ही भारत पहुंच चुके थे। महापुरुषों और अन्य लोगों को जो सामान वाह कैंप में रह गया था, दातार की कृपा से वह भी लेकर हम मालगाड़ी से भारत जालंधर पहुंचे। इतना कहकर हुजूर उठकर खड़े हो गए और कहने लगे, बाकी कहानी शाम को। आप कमरे से बाहर चले गए और दास यादों का यह सारा खजाना समेटे हुए घर की तरफ चल पड़ा। दास बार बार यह सोचने पर मजबूर हो रहा था कि यह सतगुरु है तो एक विलक्षण व्यक्तित्व का स्वामी, परंतु अपने आप को एक साधारण मनुष्य की भांति प्रस्तुत कर रहा है। यह इन रब्बी महापुरुषों का आदिकाल से ही चलन रहा है कि ये निराकार का साकार रूप होते हुए भी मानव को समझाने के लिए अपने आप को मानव के स्तर पर लाकर मानवता का मार्गदर्शन करते हैं। पल भर में ही मेरे मन के तार तरंगित हो उठे तथा अंदर ही अंदर एक आवाज गूंजने लगी कि यह संदेश भरी आवाज है।
जिसे मुझे दुनिया तक अवश्य पहुंचाना होगा। शाम को निश्चित समय पर दास फिर हुजूर बाबा जी के सामने बैठ गया। बाबा जी ने मुस्कुराते हुए फरमाना शुरू किया, शास्त्री साहब, वैसे तो मैंने जो कुछ भी कहना था सुबह से ही कह दिया, मगर लगता है आप मेरी पूरी कहानी मेरी ही जुबानी सुनने का ध्यान बनाए बैठे हैं। आपके प्रेम में बंधा हुआ ही आपको बता रहा हूँ कि दिल्ली पहुंचकर मेरे पिता बाबा अवतार सिंह जी ने पूरी तरह इस सत्य के प्रचार में जुट गए। अब उनसे दुनियावी काम करवाना ठीक नहीं था। मैं दिल ही दिल में निश्चय कर चुका था कि अब घर की जिम्मेदारी निभाने में मुझे किसी तरह की कोई कमजोरी नहीं दिखानी चाहिए। उस समय तक पूज्य गोपाल सिंह जी प्रेमी मुख्य संचालक सेवा दल, पूज्य बाबू महादेव सिंह जी पुरातन महान प्रचारक महात्मा मोरी गेट में मोटर पार्ट्स का काम शुरू कर चुके थे। शहंशाह जी के इजाजत लेकर दास भी उनके साथ काम करने में जुट गया। मेहनत हमेशा फल लाती है। दातार की असीम कृपा से हमारी मेहनत भी रंग लाई। फिर हमें कश्मीरी गेट में एक दुकान मिल गई। हमने वहां काम करना शुरू कर दिया। शास्त्री जी, हमारी मेहनत और सद्व्यवहार की बदौलत धीरे धीरे कारोबार इतना बढ़ गया कि मैं अपने साथियों को साथ लेकर दिल्ली और जालंधर में 2-3 दुकान खोलने में सफल हो गया। मैं यह जरूर कहना चाहता हूं कि मैंने अपने पिता को पिता तो माना ही था, मगर पिता से बढ़कर उनकी सेवा, पूजा और इबादत गुरु के रूप में की थी। जालंधर का काम जब चल पड़ा तो इशारा पाकर मैं दिल्ली वापस आ गया। दिल्ली आकर मैं शहंशाह जी का ड्राइवर बनकर उनको स्थान स्थान पर सत्संग ले जाने की ड्यूटी करने लगा। निरंकारी कोठी में ही एक छोटी सी वर्कशॉप खोल दी, जहां प्रचार में जाने वाली गाड़ियों की मरम्मत करने में भी मैं दिलचस्पी लेने लगा। सत्संग में भाग तो मैं अवश्य लेता था, मगर सत्संग में खड़े होकर बोलने से या आगे बैठने से मैं हमेशा झिझकता रहा। पीछे ही जोड़ों अर्थात जूते घर की सेवा करने की व्यवस्था होती थी। मैं बैठकर महापुरुषों के साथ सत्संग का आनंद लेता था और वहीं से उठकर उनकी सेवा में जुट जाता था। एक दिन शहंशाह जी ने विशाल संगत में मुझे अपना आसन संभालने का आदेश दिया। शास्त्री जी, आप अच्छी तरह समझ सकते हो कि उस समय मेरी हालात क्या हुई होगी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। अगर मैं हाँ करता तो मेरे अंदर जिम्मेदारियों को संभालने का कोई काबिलियत या लियाकत नहीं था। ना ही मुझे बोलना आता था और ना ही किसी धार्मिक ग्रंथ को मैंने पढ़ा या पाठ किया था, परंतु ना भी नहीं कर सकता था, क्योंकि शहंशाह जी के सामने ना करने का आज तक कभी हौसला नहीं कर पाया था। खैर, दिसंबर 1962 से जब यह जिम्मेदारी मुझ पर आ गई, मेरा सौभाग्य यह रहा कि इसके बाद भी लगभग 6-7 वर्ष 1963 से 1969 तक मुझे शहंशाह जी का आशीर्वाद निरंतर मिलता रहा। इस प्रकार उनकी सेवा करते करते उनकी सरपरस्ती में धीरे धीरे मैं इस जिम्मेदारी को निभाने में मन लगाकर जुट गया। शहंशाह जी के आशीर्वाद, संगतों के सहयोग और निराकार प्रभु की इच्छा ने मुझे यह जिम्मेदारी संभालने लायक बना दिया। मैं भी हर संभव कोशिश करता रहा कि अपनी जिम्मेदारियों को लगन, ईमानदारी से निभा सकूं। इससे भी बढ़कर निरंकार जिस घट से जो भी काम लेना चाहे ले सकता है, ऐसा ही मेरे साथ हुआ। बाबा जी का वचन उच्चारण कर रहे थे और दास के हृदय में ख्याल आया कि इतिहास गवाह है, जिन्हें भी गुरु गद्दी मिली उन्होंने गुरसिक्खी रूप में सपने में भी कभी इसकी इच्छा नहीं की थी। बाबा जी फिर आगे फरमाने लगे, मेरा विश्वास है कि किसी काम को पूरा करने के लिए जहां लगन, ईमानदारी, नेक नियति की आवश्यकता होती है, वहां सही योजना का कोई कम योगदान नहीं होता। इसलिए इस मिशन के प्रचार को बढ़ाने के लिए कोई योजना बनाने के समय मुझे लगातार ध्यान रहता कि इसको अमली रूप देने के लिए कोई अकेला आदमी सफल नहीं हो सकता, बल्कि यह योजना तो पूरे करने के लिए सैकड़ों हजारों की आवश्यकता पड़ सकती है। शास्त्री जी, आपको पता है कि मैंने अपने मिशन के जिम्मेदार महापुरुषों को 3 बार विमर्श के लिए बुलाया, 2 बार मसूरी में, 1 बार लुधियाना में, और इन महापुरुषों की कोशिशों का यह नतीजा हुआ कि मिशन दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करने लगा। सत्य की आवाज देश के कोने कोने में और दूर देशों में भी फैलने लगी। थोड़ी देर खामोश रहकर हुजूर फिर फरमाने लगे, मैं यह बताना चाहता हूं कि मेरी पत्नी आपके राजमाता जी ने भी हर रूप में, हर क्षेत्र में मेरा पूरा सहयोग दिया। आज nirankari mission में बहनें, बच्चियां और माताएं जो इतनी बड़ी गिनती में दिखाई देती हैं, यह सारा का सारा पुण्य प्रताप आपकी माता जी को ही जाता है। जो समय मेरा गृहस्थ के फर्जों में लगना चाहिए था, वह आपकी माता के कारण बच गया और मैं सारा समय सत्य की आवाज को घर घर पहुंचाने में दे पाया हूं। इसने बच्चों को भी किस तरह से गुरमत के रंग में रंगा है, यह शायद ही किसी से छिपा हो। इतना कहकर आप उठकर बाहर चले गए। दास भी कॉपी पेंसिल उठाकर अपने दफ्तर की ओर चल पड़ा। दूसरे दिन अवसर पाकर दास फिर बाबा जी के पास उपस्थित हो गया। दास को देखकर बाबा जी मुस्कुरा पड़े। इसके बाद दास को अपनी मन की बात कहने का साहस मिल गया। दास ने कहा, बाबा जी, एक प्रश्न मन में बार बार उठ रहा है कि हमारा मिशन सच्चाई, प्रीत, नम्रता और इंसानियत पर आधारित है। हम सदैव सभी के भले की कामना करते हैं, फिर हमारे मिशन के साथ विरोध और टकराव क्यों हो रहा है? हम तो किसी को कुछ कहते भी नहीं हैं। यह सुनकर बाबा जी फरमाने लगे, शास्त्री जी, आप तो जानते हो कि सत्य के प्रचार में रुकावटें डालना कोई नई बात नहीं। सत्य के रूप में तभी निखार आ सकता है जब तप और त्याग की भट्टी में सत्य गुजरता है। पुरातन इतिहास इस बात की गवाह है कि सत्य की राह पर चलने वालों का विरोध, क्रोध का सामना करना पड़ सकता है। उन्हें अपने प्राणों का बलिदान तक देना पड़ा है। हमारा मिशन क्योंकि सत्य की राह पर लगातार बढ़ रहा है, इसलिए इसे भी कुर्बानी की राह पर चलना पड़ रहा है। कुर्बानी के बिना कोई कामयाबी नसीब नहीं होती। आप देख रहे हैं कि कभी पठानकोट में, कभी कादियां, कभी घुमान, कभी अमृतसर और कभी कानपुर में जानलेवा हमले हुए हैं। अभी कुछ दिन पहले ही दुर्ग में घातक हमला हुआ। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे सत्य के फैलाव के लिए कुर्बानियां दिए बिना इस मिशन की सही तस्वीर लोगों के सामने नहीं आ सकेगी। यह बात कहते कहते बाबा जी एकदम खामोश हो गए। कुछ क्षण बाद खामोशी को तोड़ते हुए स्वयं ही फरमाने लगे, 1963 से लेकर 1980 तक मेरा हर कदम आपके सामने है। आप मुझसे बेहतर इस मिशन की कहानी जानते हैं। सब कुछ आपकी आंखों के सामने ही गुजर रहा है। मैं तो सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूं कि लोग अगर सुख और जिंदगी जीना चाहें तो उन्हें किसी चमत्कार या किस्मत का इंतजार नहीं करना चाहिए, बल्कि कुदरत के कानून के मुताबिक जिस मेहनत, ईमानदारी, नेक नियति और लगन की जरूरत है, उससे कभी भी जी चुराने की कोशिश नहीं करना चाहिए। उठते उठते हुजूर ने फरमाया, हाँ, मैं मानता हूं कि इसके लिए एक अच्छे वातावरण की आवश्यकता पड़ती है और आदमी को उस वातावरण की खोज करते रहना चाहिए। संतों की संगति, उनका परामर्श, आशीर्वाद आदमी को ऊंचाइयों की तरफ ले जाने में मददगार होते हैं। मगर यह सच्चे सुच्चे लोग निराकार प्रभु की कृपा से ही मिलते हैं। इसलिए निराकार प्रभु की कृपा प्राप्त करने के लिए हमें सदा सत्संग, सेवा, सिमरन में अपना मन लगाए रखना चाहिए। मन को ऐसे कर्मों से लगाए रखना चाहिए जिससे सतगुरु पर दृढ़ विश्वास बना रहे। इस प्रकार सतगुरु से मार्गदर्शन लेकर मेहनत, तप, त्याग के रास्ते पे चलते हुए हर कोई आगे बढ़े।
याद रखो कि तरक्की किसी खास आदमी की मलकियत नहीं, बल्कि हर वह आदमी इसे प्राप्त कर सकता है जो मेहनत, ईमानदारी, नेक नियति और विश्वास के साथ आगे बढ़ता रहता है। कहते कहते हुजूर कमरे से बाहर चले गए। मैं समझ गया कि हुजूर बाबा जी ने जो कुछ कहना था कह दिया है। अब हमारा कर्तव्य बनता है कि हम इस समय की आवाज को उसी तन्मयता से, उसी लगन और तप त्याग के साथ, मेहनत मशक्कत के साथ, सतगुरु और संतों के आशीर्वाद के साथ घर घर पहुंचाने में दिन रात एक कर दें, ताकि जहां हम सुखी हुए हैं वहीं दुनिया को भी सुख की इस राह पर चला सके और सुखी कर सके। हुजूर बाबा जी तो कहानी को विराम देकर बाहर चले गए, मगर दास के रोम रोम में एक तरंग उठने लगी जिससे मेरा इस विश्वास को दृढ़ कर दिया कि यह तो इन रब्बी महापुरुषों का बड़प्पन होता है कि यह सभी शक्तियों के स्वामी होते हुए भी, निराकार का साकार रूप होते हुए भी स्वयं को साधारण इंसान की तरह ही प्रस्तुत करते हैं, जबकि यह एक साधारण इंसान का सदैव यही प्रयत्न होता है कि वह अपने आप को विशेष रूप में प्रस्तुत कर सके। दास को एकदम ध्यान आया कि जैसे एक बच्चा चलना सीखने के लिए बड़े बुजुर्गों के नीचे झुककर उसकी उंगली पकड़ते हैं और बहुत विद्वान शिक्षक भी बच्चे को पढ़ाने के लिए क ख ग को बार बार दोहराते हैं, और जब अक्षरों की पहचान हो जाती है तो बच्चे बौद्धिक स्तर पर उसे पढ़ते जाते हैं। शिक्षक की विद्वता के सागर से अनभिज्ञ बच्चा कभी कभी यह भी समझ बैठता है कि शायद शिक्षक का ज्ञान सागर इतना ही होगा। इसी प्रकार यह रब्बी पुरुष सदैव दिव्य खजानों के स्वामी होते हैं और कृपा दृष्टि भाग्य पलट सकती है अगर कोई इनकी शरण में रहे। इनका आशीर्वाद बिगड़े काम को संवार सकता है। इसका ध्यान मनुष्य के अंतःकरण को रोशन कर सकता है और इनका दर्शन नैनी सुख कलेज ठंड डालने वाला और इनके तदबीरें मानवता की तकदीरें पलटने वाली होती हैं। परंतु यह दिव्य शक्तियों के स्वामी मानव को मानव बनकर जीने का ढंग बताने के लिए वह कर्म करते हैं जो मानव को इस मानव की दुनिया में रहते हुए करने चाहिए। यही कुछ सकना ही मानव जीवन की सफलता है। इसलिए इनका सारा यत्न मानव को मानवता सिखाने के लिए होता है। इनका यही रूप साधारण इंसान को इन्हें आसानी से समझने नहीं देता। सत्य को तो यह है कि यह रब्बी पुरुष मेहनत, लगन, नेक नियति और कर्म को महानता देते हैं ताकि कहीं लोग कर्महीन न बने। जबकि यह अटल सच्चाई है कि कर्म और कर्म का फल मिलता ही बख्शिश से है। अगर यह रब्बी पुरुष चमत्कार करके लोगों को एकत्रित करना चाहें तो एक पल में एकत्रित कर सकते हैं, परंतु यह किसी चमत्कार अथवा जादू के द्वारा संसार में परिवर्तन लाने की अपेक्षा इंसान की सोच, विचार और भावनाओं को सही दिशा देकर खामोश क्रांति लाते हैं। और यही कुछ baba gurubachan singh ji ने किया। जीवन के हर कदम और हर क्षेत्र में मार्गदर्शन देते हुए उन्होंने स्वयं को ऐसा जीवन जीकर दिखाया जैसा वह औरों से चाहते थे। यही उनकी महानता और बड़प्पन थी।